हरदोई के सदर मालखाना में मार्च में हुई चोरी का पुलिस ने खुलासा करते हुए एक फॉलोवर समेत 9 लोगों को गिरफ्तार किया है। उनके कब्जे से 5 किलो चांदी के जेवर और सोने के 250 ग्राम जेवर, 6 असलहे कारतूस बरामद किए गए हैं। पुलिस के मुताबिक इन लोगों ने एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज के यहां ग्रिल काटकर चोरी की घटना को करना स्वीकार किया है। पुलिस ने सभी को गिरफ्तार कर जेल भेजा है। मामले का खुलासा करते हुए अपर पुलिस अधीक्षक ज्ञानंजय सिंह ने बताया कि मार्च माह में सदर मालखाने में हुई चोरी, जिसमें 4 रिवाल्वर समेत 6 असलहे कारतूस व सोने चांदी के जेवर आदि सामान चोरी हो गया था। इस पूरे मामले के खुलासे के लिए एसपी ने उनके व सीओ सिटी के निकट पर्यवेक्षण में स्वाट टीम को लगाया था, जिसमें स्वाट टीम प्रभारी ब्रजकिशोर व दरोगा रविंद्र कुमार व अजीम शामिल थे। एसपी के मुताबिक मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने शहर इलाके के नटवियर पुलिया के पास से एक युवक को गिरफ्तार किया, जिससे पूरी कहानी खोल कर रख दी और उसने अन्य लोगों को गिरफ्तार करा दिया। पुलिस के मुताबिक माल खाने की चोरी में तौफीक, करण, नवीन, चांद मियां, अमित, पूजा व उसके भाई शामिल थे। इन सभी को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया है।
ये मार्च के महीने में मालखाना, यहाँ सदर मालखाना है, वहाँ पे चोरी हुई थी और उसमें से असलहे और जेवरात गायब हुए थे। उस घटना का आज स्वाट टीम ने और कोतवाली पुलिस शहर की टीम ने जो है यहाँ पे उसका अनावरण किया है और उसमें 9 लोग पकड़े गए हैं, जिसमें 4 तो रियल चोर हैं और 4 लोग जो माल को बिकवाने में, बंटवाने में उसमें मदद किया या उसको रखवाने में 4 लोग ऐसे हैं जो कि उन्होंने मदद किया है उसमें। इस तरह से कुल मिला करके 9 लोग हैं और इनके पास से हमारे 6 असलहे बरामद हुए हैं, जिसमें से 4 असलहे लाइसेंसी असलहे हैं जो कि मालखाना में दाखिल हुए थे और 2 असलहे कंट्री मेड असलहे हैं वो बरामद हुए हैं। इसके साथ ही साथ 5 किलो चांदी बरामद हुई है और करीब 250-300 ग्राम सोना बरामद हुआ है। इसके अलावा इन लोगों ने एक चोरी की और वारदात की थी जो कि यहाँ पे एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज साहब के कार्यालय में ग्रिल तोड़ करके कुछ सामान वहाँ से चुराया था। उस घटना का भी इसमें अनावरण हुआ है। इन व्यक्तियों को जेल भेजा जा रहा है और इनके ऊपर गैंगस्टर एक्ट की कार्रवाई कराई जाएगी।
सर, पुलिस की वर्दी पहन के भी सामान वामान बेचने का कुछ प्रयास किया इस तरह का?
एक फॉलोअर जो था वो इलीगली उसने पुलिस की वर्दी बनवाई थी अपनी माँ को दिखाने के लिए कि मैं फॉलोअर नहीं, मैं सिपाही हूँ। वो भी इस घटना में प्रकाश में आया है और माल को छुपाने में उसका सहयोग था, उसको भी जेल भेजा जा रहा है।
कितनी कीमत है बरामद?
बरामदगी की कीमत, असलहों की कीमत तो जो 6 असलहे हैं उनका आप समझ ही सकते हैं कि हर असलहा 80,000 रुपये के कम से कम एक असलहा जो फैक्ट्री मेड है, और जो 5 किलो चांदी की कीमत बाजार के मूल्य से इस समय करीब है 2.5-3 लाख रुपए होगी।